Hello everyone, welcome back to Pharmacy India. तो जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं, Pharmacy India ने स्टार्ट करी है वन शॉट सीरीज, जिसके अंदर जो आज आपका सब्जेक्ट है वो है बायोकेमिस्ट्री और टॉपिक जो हम पढ़ने वाले हैं वो है न्यूक्लिक एसिड। न्यूक्लिक एसिड एक ऐसा टॉपिक है, एक ऐसा आप कह सकते हो चैप्टर है, इसके अंदर से डीएनए और आरएनए पे बेस्ड, यानी कि उसमें आ, क्या प्रेजेंट होता है, कैसे वो रेप्लिकेशन होगा, कैसे ट्रांसक्रिप्शन, कैसे ट्रांसलेशन, इन सारी चीजों पे बेस्ड क्वेश्चन बन सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं और जानते हैं कि क्या-क्या होती है इसके अंदर इंपॉर्टेंट चीजें। पढ़ाने को तो बहुत सारी चीजें हैं, ये है वो है, बहुत सारी चीजें हैं, लेकिन हमें क्या ध्यान देना है, हमें स्मार्ट स्टडी करनी है। हमें ये पता होना चाहिए कि यहाँ से क्वेश्चन बनने के चांसेस हंड्रेड परसेंट है, तो वही चीजें आपको एग्जाम टाइम में हेल्प करेगी। शुरू करते हैं न्यूक्लिक एसिड से। सबसे पहला इंपॉर्टेंट टॉपिक जो इसके अंदर बनता है वो है differentiation between nucleotide and nucleoside. देखो ट्रिक के साथ मैं आपको बताऊंगी। न्यूक्लियोटाइड एंड न्यूक्लियोसाइड, बहुत बच्चों के दिमाग में ये सवाल होता है कि याद कैसे करें, न्यूक्लियोटाइड में क्या-क्या प्रेजेंट होगा, न्यूक्लियोसाइड में क्या-क्या प्रेजेंट होगा। देखो न्यूक्लियोटाइड, टाइड यानी टी, टी माने थ्री, तो थ्री मतलब इसके अंदर तीन चीजें प्रेजेंट होती हैं। कौन कौन सी? सबसे पहले याद रखिएगा कि न्यूक्लियोटाइड में तीन चीजें होंगी। पहला होगा शुगर, ठीक है, दूसरा होगा फॉस्फेट ग्रुप, तीसरा होगा नाइट्रोजनस बेस। तो यहां लिख लेते हैं sugar, nitrogenous bases plus phosphate group, है ना। अब बात करते हैं न्यूक्लियोसाइड की। तो इसमें क्या हुआ, एक चीज साइड हो गई, ऐसे आप पढ़ सकते हो, याद कर सकते हो कि इसके अंदर एक चीज साइड हो गई, हट गई। तो वो क्या होगा, यहां पर जो चीज प्रेजेंट नहीं होती है वो है आपका पीजी यानी फॉस्फेट ग्रुप। शुगर होगा, नाइट्रोजनस बेस होगा, लेकिन फॉस्फेट ग्रुप एब्सेंट हो जाता है। यही आपके न्यूक्लियोसाइड कहलाते हैं। पहली डेफिनेशन आपने कंप्लीट कर ली, याद हो गई। अब बात करते हैं कि ये जो न्यूक्लियोटाइड होते हैं ये बहुत ही मेजर कारण है कैंसर कॉजिंग एजेंट्स का, ठीक है। They are one of the major cause of cancer causing agents to this very day. मतलब आजकल की जो लाइफ चल रही है आपकी, आप सब जानते हो कि डीएनए का जो म्यूटेशन है वो कभी-कभी बहुत ज्यादा खतरनाक भी हो सकता है। म्यूटेशन यानी बदलाव, बदलाव आने जरूरी होते हैं, लेकिन आ, ये भी जरूरी है कि चीजें सही ढंग से हो, सही जगह पर हो। अगर बदलाव गलत जगह आएगा तो यहाँ पर कैंसर कोज हो सकता है न्यूक्लियोटाइड की वजह से। न्यूक्लियोसाइड हमारे लिए फेवर के, आ, फेवर में काम करते हैं, यानी कि जो कैंसर से लड़ने वाली दवाइयां होती हैं उनके अंदर हम इनको एजेंट्स की तरह यूज करते हैं। They are used as agents in medicine that are primarily used against cancer.
ठीक है, इसके बाद यहाँ पर बात करते हैं इसके एग्जाम्पल की। तीसरा पॉइंट क्या बनता है कि एग्जाम्पल बता दो, तो सिंपल सी बात है, मैं यहाँ पर लिख के ही बताऊंगी। देखो फॉर एग्जाम्पल एडिनोसिन और ग्वानोसिन, ठीक है, एडिनोसिन एंड ग्वानोसिन, अगर ये आपका न्यूक्लियोटाइड के अंदर लाए करेगा, न्यूक्लियोटाइड में आएगा, तो इसमें तीनों चीजें प्रेजेंट होगी, टाइड यानी टी मतलब थ्री, तो यहाँ पर तीनों चीजें होंगी, शुगर भी होगा, फॉस्फेट ग्रुप भी होगा और नाइट्रोजनस बेसिस भी होगा। सेम चीज इसके साथ भी है, PG plus NB plus S यानी शुगर। अब अगर इसको हमें न्यूक्लियोसाइड में डालना है तो हमको एक चीज साइड करनी पड़ेगी, क्या है, क्या होगी वो एक चीज, वो है आपकी sugar plus nitrogenous bases present होंगे, पीजी एब्सेंट हो जाएगा। ठीक है, पीजी विल बी एब्सेंट यानी फॉस्फेट ग्रुप एब्सेंट हो जाएगा। वही चीज यहाँ भी है, पीजी विल बी एब्सेंट। तो ये है इसके एग्जाम्पल, यानी एग्जाम्पल दोनों में सेम है। अगर वो न्यूक्लियोटाइड में लाई करेगा तो उसके अंदर तीनों चीजें प्रेजेंट होगी, अगर वो न्यूक्लियोसाइड में लाई करेगा तो उसके अंदर पीजी नहीं होगा। ये होते हैं differentiation between nucleotide and nucleoside. Next बढ़ते हैं, इसके बाद जो नेक्स्ट हमारा टॉपिक है वो है difference between purines and pyrimidines, यानी कि प्यूरिन्स और पिरामिडीन्स के बीच का क्या डिफरेंस होता है, क्या प्यूरिन होंगे क्या पिरामिडीन होंगे, दोनों चीजें समझते हुए चलेंगे ट्रिक के साथ। देखिए सबसे पहले अगर मैं प्यूरिन्स की बात करूं तो प्यूरिन में याद रखिएगा कि यहाँ पर पिरामिडीन रिंग फ्यूज्ड होगी विद इमिडाजोल रिंग। ठीक है जी, यहाँ पर पिरामिडीन रिंग जो है वो फ्यूज्ड रहेगी इमिडाजोल रिंग के साथ, ये याद रखिएगा, pyrimidine ring fused with imidazole ring, है ना। यहाँ पर अगर मैं पिरामिडीन्स की बात करूं, अब ये तो प्यूरिन्स हो गए जो अभी अभी मैंने आपको डेफिनेशन बताई है। अगर मैं पिरामिडीन की बात करूं तो यहाँ पर याद रखिएगा कि कार्बन और हाइड्रोजन अचानक से आकर प्रकट हो जाएंगे। पिरामिडीन के अंदर सी एच यानी कार्बन और हाइड्रोजन उपस्थित होते हैं, ऐसा कुछ भी प्यूरिन में प्रेजेंट नहीं होता है। ठीक है, अब यहाँ पर बात करते हैं इसके क्या क्या एग्जाम्पल हैं। आपके पास चार नाइट्रोजनस बेसिस होते हैं जिसको आप दो पार्ट में डिवाइड करते हो, प्यूरिन्स एंड पिरामिडीन। ठीक है, तो नाइट्रोजनस बेसिस का नाम तो शायद आपको पता ही होगा। पहला है adenine, guanine, cytosine, thymine and uracil, पांच होते हैं। ठीक है, अब हर एक, या फिर आप कह सकते हो कि डीएनए में भी चार, आरएनए में भी चार, टोटल पांच होते हैं। Thymine will be absent in RNA, उसकी जगह यूरेसिल प्रेजेंट होता है। तो ये आगे की बात है, ये मैं आगे बताऊंगी। अभी आप इतना याद रखिएगा कि प्यूरिन्स के अंदर आते हैं एजी, है ना। जैसे घर में आपकी मम्मी आपके पापा को कह के बुलाती है, ए जी जरा सुनिए, ऐसे आप याद कर सकते हो कि ए जी यानी adenine and guanine will come under आपके प्यूरिन में, ठीक है। तो ऐसे आप याद कर सकते हो एडेनिन और गुआनिन, बाकी बचे हुए पिरामिडीन में डाल दो, साइटोसिन, थाइमीन एंड यूरेसिल, ठीक है। ये सब कहाँ आएँगे आपके पिरामिडीन्स के अंदर। अब बात करते हैं कि इनका स्ट्रक्चर क्या है। यहाँ पर दो हाइड्रोजन कार्बन की रिंग होगी, याद रखिएगा टू हाइड्रोजन कार्बन रिंग्स होती है विद फोर नाइट्रोजन एटम, ठीक है। याद रखिएगा, जरूर याद रखिएगा, क्योंकि सवाल यहाँ से भी आ सकता है कि बताइए स्ट्रक्चर के अंदर क्या प्रेजेंट होगा, कैसी रिंग होती है, नाइट्रोजन होगा कि नहीं होगा। तो इसीलिए आपको पता होना चाहिए कि यहाँ पर च-, अ, दो हाइड्रोजन और कार्बन की रिंग होती है और चार नाइट्रोजन एटम प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसके अंदर। अब यहीं पर बात कर लेते हैं पिरामिडीन्स की। तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ एक हाइड्रोजन कार्बन की चेन, अ, रिंग होगी जिसके साथ दो नाइट्रोजन एटम प्रेजेंट होंगे, ठीक है। तो टोटल तीन होते हैं यहाँ पर, टोटल पाँच होते हैं यहाँ पर। ऐसी चीजें याद रखिएगा, ठीक है। सॉरी छह होंगे, है ना, चार नाइट्रोजन और दो रिंग, ऐसे आप याद कर सकते हो। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं इनके मेल्टिंग पॉइंट की। तो, अ, इंपॉर्टेंट है कि प्यूरिन का जो मेल्टिंग पॉइंट है हमेशा बहुत ज्यादा रहेगा, ठीक है, बहुत हाई रहता है, 214 डिग्री सेल्सियस, है ना। और यहीं पर बात करते हैं 20 से 25 डिग्री सेल्सियस में आराम से मेल्ट हो जाते हैं, इनका मेल्टिंग पॉइंट स्लो है, कम है, ठीक है, लोअर होता है। Next, catabolism result in the production of uric acid. अगर इनका कैटाबॉलिज्म किया जाए, कैटाबॉलिज्म यानी ब्रेक डाउन, ठीक है, ब्रेक डाउन, अगर प्यूरिन्स का कैटाबॉलिज्म किया जाए तो ये जो आपको एंड प्रोडक्ट देंगे उसका नाम है यूरिक एसिड। और यहीं पर अगर पिरामिडीन्स का किया जाए तो बहुत सारी चीजें देते हैं, for example carbon dioxide, beta amino acid, ammonia, ये सारी चीजें कब आती है जब आप कैटाबॉलिज्म ऑफ पिरामिडीन्स करते हैं। तो ये है difference between purines and pyrimidine. Easily आपको याद भी हो जाएगा, बहुत सिंपल है, बहुत आसान है, बस एक बार समझने की देर है। नोट्स आपको खुद हाथ से बनाने हैं, उसके बिना नैया पार नहीं होगी, ठीक है, तो इसीलिए नोट जरूरी है। चलो आगे बढ़ते हैं। Now main and important topic है difference between DNA and RNA, deoxyribonucleic acid and ribonucleic acid. अब ये जरूर याद रखेगा कि ribonucleic acid, this is ribonucleic acid, ठीक है। और कुछ बच्चे ऐसे होते हैं, मैंने देखा है कि आ, नाम दिया है D ribo nucleic acid, D oxy ribo nucleic acid, है ना। तो इस तरीके से कंफ्यूज करते हैं और वो कंफ्यूज हो भी जाते हैं। सवाल में दिया हुआ होगा कि बताइए डीएनए की फुल फॉर्म क्या है, डी राइबो न्यूक्लिक एसिड दे दिया जाएगा, है ना। तो इस तरीके से आपको ध्यान रखना है कि क्या होगी इसकी करेक्ट फुल फॉर्म। बात करते हैं स्ट्रक्चर की, तो जो डीएनए होता है, ह्यूमन डीएनए की बात हो रही है, याद रखिएगा डबल स्ट्रैंडेड लीनियर डीएनए होता है हमारे पास, जिसकी जो हेलिक्स स्ट्रक्चर होता है वो राइट हैंडेड फैशन में होगा, ठीक है। Double helical double stranded molecule consisting of a long chain of nucleotide. यहाँ पर न्यूक्लियोटाइड प्रेजेंट है, यानी तीनों चीजें होंगी, शुगर भी होगा, पीजी भी होगा, एनबी भी होगा। ये क्लियर हो गया होगा अब तक कि ये न्यूक्लियोटाइड क्या होता है, ठीक है। और यहाँ पर जो हेलिक्स होगा वो बी टाइप ऑफ हेलिक्स होता है, यहाँ पर ए होगा, है ना। ये जो आरएनए होता है राइबोन्यूक्लिक एसिड, यहाँ पर सिंगल स्ट्रैंडेड होता है, ठीक है, सिंगल स्ट्रैंडेड होता है, consisting of a short chain of nucleotide. यहाँ पर भी न्यूक्लियोटाइड ही होते हैं। कुछ चीजें ऐसी होती है, कुछ ऑर्गेनिजम्स ऐसे होते हैं जिनके अंदर जो आरएनए है बेसिकली वो न्यूक्लियोसाइड का पाया जाता है, ठीक है, कुछ ऑर्गेनिज्म, सब नहीं। नेक्स्ट फंक्शन की बात करेंगे तो हम सब जानते हैं सबसे मेजर फंक्शन डीएनए का होता है जेनेटिक इंफॉर्मेशन को मदर से फादर से यानी पेरेंट से उनके ऑफ स्प्रिंग के अंदर ट्रांसफर कर देना, है ना। अब आप अपने मम्मी पापा जैसे दिखते हैं, जैसे दिखते हैं एग्जैक्ट सेम नहीं है, क्योंकि म्यूटेशन भी तो हुआ है, है ना। कभी भी दो इंसान एक जैसे नहीं दिखाई देते, उनमें कुछ ना कुछ फर्क जरूर होगा। अगर वो शक्ल से सेम है, उनके अंदर का जो मटेरियल है यानी कि जीनोटाइपिकली वो डिफरेंट होंगे। तो ये एक मेजर कैरेक्टरिस्टिक्स है ह्यूमन बींग्स का। याद रखिएगा कि जब भी सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है क्लोन्स नहीं बनते, मतलब एग्जैक्ट कॉपी कभी भी नहीं बनेगी, वेरिएशन जरूर आते हैं, ठीक है जी, ये याद रखिएगा। चलो बात करते हैं डीएनए के काम की। तो जेनेटिक इंफॉर्मेशन को कैरी करता है पेरेंट्स से ऑफस्प्रिंग के अंदर, साथ ही साथ प्रोटीन को बनाने में भी हेल्प करता है। कैसे? सेंट्रल डोगमा याद होगा आपको। अगर मैं सेंट्रल डोगमा की बात करूं, यहां लिख देते हैं व्हाट इज सेंट्रल डोगमा। क्या मतलब है? डीएनए से बना आरएनए, आरएनए से बना प्रोटीन।
डीएनए से जब आरएनए बनता है this process is known as transcription. RNA से जब प्रोटीन बनता है it is known as translation. अगर डीएनए वापस डीएनए बना रहा है this is known as replication. और किसी किसी केसेस में अगर आरएनए से डीएनए बन जाता है तो this is known as reverse transcription. Reverse transcription ये होता है सेंट्रल डोगमा। अब मैंने आपसे कहा है कि डीएनए प्रोटीन के सिंथेसिस में भी हेल्प करता है। सामने देखकर समझ गए होंगे कि क्यों करता है, क्योंकि डीएनए से ही तो आरएनए बना है, तब जाकर, है ना, तब जाकर क्या हुआ कि, अ, जो प्रोटीन है उसका सिंथेसिस होता है। बिना डीएनए के आरएनए कभी नहीं बनेगा, याद रखिएगा, बिना डीएनए आरएनए का फॉर्मेशन हो ही नहीं सकता, नेवर। चलो बात करते हैं इसके आगे। It transfers the genetic code from the nucleus to the ribosome to make protein, यानी कि प्रोटीन के सिंथेसिस में इवेंचुअली हेल्प करता है आपका आरएनए। अब बात करते हैं प्रोपगेशन। तो मैंने आपको अभी अभी बताया है कि डीएनए सेल्फ रेप्लिकेटिंग है, खुद से वो खुद की कॉपी बना लेता है, है ना। आरएनए कभी खुद से खुद को नहीं बना सकता है, उसको बनने के लिए डीएनए की जरूरत पड़ती है, ठीक है। जैसे आपको, आ, आप में से कुछ लोग होंगे जो अकेले बाहर जा सकते हैं, लेकिन कुछ ऐप भी अब भी ऐसे ही होंगे जिनको बाहर जाने के लिए किसी के साथ की जरूरत होती है ना, उनको अकेले जाने में डर लगता है। वही चीज है कि डीएनए खुद से रेप्लिकेट कर सकता है, खुद से खुद की कॉपी बना सकता है, लेकिन आरएनए कभी भी नहीं करेगा, कर ही नहीं सकता, नेवर। नेक्स्ट बात करते हैं कॉम्पोजिशन की। तो अभी अभी मैंने आपको बताया कि इसके अंदर क्या होगा। शुगर कौन सी होगी, डीऑक्सीराइबोज होगी, जैसा नाम है वैसे ही काम होगा इसका। डीऑक्सीराइबोज शुगर प्रेजेंट होती है, फॉस्फेट प्रेजेंट होता है, और इन दोनों की बनी हुई एक बैकबोन प्रेजेंट होती है इस तरह से। ये जो मैंने बनाया this is known as backbone, ठीक है। यहाँ पर राइबोज शुगर पाई जाती है, ठीक है, राइबोज शुगर पाई जाती है, वही चीज है, जैसा नाम वैसा कॉम्पोजिशन वैसा काम। राइबोज शुगर पाई जाती है, फॉस्फेट, इन दोनों की बनी हुई बैकबोन होती है, क्योंकि न्यूक्लियोटाइड है दोनों में। लोकेशन की बात करें तो ये प्रेजेंट होते हैं न्यूक्लियस के अंदर, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर, ठीक है, located in the nucleus of a cell and in a mitochondria. जो न्यूक्लियस का डीएनए होता है that is known as nuclear DNA, nuclear DNA, और माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए जो माइटोकॉन्ड्रिया में प्रेजेंट होगा।
ठीक है, और अगर मैं आरएनए के लोकेशन की बात करूं तो तीन जगह बेसिकली ये पाए जाते हैं। पहला है न्यूक्लियस, दूसरा साइटोप्लाज्म एंड थर्ड होगा राइबोसोम्स। ठीक है, एक सेल के अंदर जो जगह होती है डीएनए की वो दो है, न्यूक्लियस एंड माइटोकॉन्ड्रिया। आरएनए के पोजीशन की बात करेंगे तो यहाँ पर साइटोप्लाज्म, न्यूक्लियस एंड इसी के साथ ही साथ राइबोसोम्स, ये तीन जगह है जहां पर आपका आरएनए पाया जाता है। ठीक है, तो आपसे ये भी जगह ये भी पूछ सकते हैं कि बताइए डीएनए का रेप्लिकेशन कहाँ होगा, आपको पता होना चाहिए कि किस जगह। फिर आपसे पूछेंगे कि बताइए भाई कि आरएनए का फॉर्मेशन कहाँ हो रहा होगा, ये भी आपको पता होना चाहिए कि किस जगह होगा। या फिर वो डायरेक्टली ये पूछ सकते हैं कि ट्रांसक्रिप्शन कहाँ होगा, ट्रांसलेशन कहाँ होगा। ठीक है, नेक्स्ट नाइट्रोजनस बेसिस की बात करें और पेयरिंग की बात करें कि कौन सा नाइट्रोजनस बेस प्रेजेंट होगा और कौन सा किसके साथ पेयर बनाएगा। तो डीएनए के अंदर चार नाइट्रोजनस बेसिस प्रेजेंट होते हैं। चलो, तो डीएनए के अंदर जो नाइट्रोजनस बेसिस होंगे, याद रखिएगा चार नाइट्रोजनस बेस होंगे। पेयरिंग की बात कर लेते हैं, एडेनिन ये हमेशा पेयर करेगा विद थाइमिन। ठीक है, इसके बाद बात करें अगर साइटोसिन की तो ये हमेशा पेयर करेगा गुआनिन के साथ। अब मैंने बीच में तीन डंडे क्यों बनाए, दो डंडे क्यों बनाए, क्योंकि भाई जो एडेनिन है वो थाइमिन के साथ डबल हाइड्रोजन बॉन्ड के साथ अटैच्ड होता है। This is known as double hydrogen bond. ठीक है, और ये ट्रिपल हाइड्रोजन बॉन्ड। जब रेप्लिकेशन होता है ना, जब रेप्लिकेशन होता है तो यही टूटते हैं। जब रेप्लिकेशन होगा यही हाइड्रोजन बॉन्ड टूट जाते हैं और नई चीजों का फॉर्मेशन हो जाता है। वापस आते हैं, आ, ये मैंने आपको बता दिया है डीएनए के अंदर। अब सवाल उठता है कि आरएनए में कौन सी चीजें प्रेजेंट होंगी, आरएनए के नाइट्रोजनस बेस कौन से होंगे। तो आरएनए का फंडा भी कुछ इस तरीके का ही है, बस थोड़ी सी चीजें बदल जाती है वहां पर। क्या एडेनिन पेयर करेगा यूरेसिल के साथ, एडेनिन बदल गया, यूरेसिल के साथ उसने पेयरिंग कर ली, धोखा दिया है थाइमीन को, थाइमीन का यहाँ पर नाम ही नहीं होगा। ठीक है, उसके बाद साइटोसिन ग्वानिन के साथ ही होगा। तो ये चीज आपको पता होनी चाहिए। वापस आते हैं, बात करते हैं इसके मॉलिक्यूलर वेट की। तो जो डीएनए का मॉलिक्यूलर वेट होता है that is around two to six million, और आरएनए का जो मॉलिक्यूलर वेट होगा वो पच्चीस हजार से लेकर दो मिलियन तक होता है। ठीक है, पच्चीस हजार से लेकर दो मिलियन तक इसका मॉलिक्यूलर वेट होता है। स्टेबिलिटी, डीएनए ज्यादा स्टेबल माना जाता है। ठीक है, DNA is more stable than RNA, और आप कह सकते हो कि DNA stable under alkaline conditions. अगर किसी वजह से कंडीशन जो है वो पीएच जो है बहुत ज्यादा बढ़ जाता है, कंडीशन अल्कलाइन हो जाती है, उसमें भी वो स्टेबल रहेगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं होगा।
जब भी अल्कलाइन कंडीशन आएगी आरएनए खराब हो जाएगा, उसकी स्ट्रक्चर में बदलाव आ जाएगा, म्यूटेशन हो जाएगा। तो ये कंडीशन होती है, ये स्टेबिलिटी की बात है। अल्ट्रावायलेट रेज की बात कर लेते हैं, यूवी सेंसिटिविटी की बात करें तो DNA is vulnerable to damage by UV light, यानी कि आप कह सकते हो कि जब यूवी लाइट पड़ती है डीएनए का जो, जो भी है, मतलब, अ, डीएनए का जो स्ट्रक्चर है एडेनिन थाइमिन के साथ पेयर करेगा तो वहां पर बदलाव आ जाएगा, है ना, जिनको हम म्यूटेशन कहते हैं। यही तो चीज मैं आपको इतनी देर से बताती हुई आ रही हूँ कि यूवी रेज से कंडीशंस बिगड़ सकती हैं, यूवी रेज से डीएनए का जो स्ट्रक्चर है उसमें बदलाव आएगा, ठीक है। यहां पर बात करें हम आरएनए की तो ये ज्यादा रेजिस्टेंट होता है, यानी ये रोक सकता है यूवी, अ, लाइट से होने वाले बदलाव को। It is more resistant than DNA to UV sensitivity. तो ये होते हैं कुछ differences between DNA and RNA. Structure देख लीजिए, आरएनए एंड डीएनए। ये जो डीएनए का स्ट्रक्चर है double helical, double stranded, double helical, linear, ये होता है स्ट्रक्चर ऑफ डीएनए। देख पा रहे होंगे, मैं खुद से इसको ड्रॉ कर देती हूँ, इजी हो जाएगा, है ना, खुद से ड्रॉ करते हैं। देखो आरएनए में इतना कुछ नहीं समझना है, आरएनए अपना सिंपल साधारण आसान होता है, लेकिन जो इसका स्ट्रक्चर होता है ना वो दिक्कत आती है उसमें। देखो सबसे पहले याद रखिएगा कि डबल स्ट्रैंडेड है, इनकी जो पोलैरिटी होगी वो हमेशा ऑपोजिट होगी। इसका क्या मतलब है कि अगर एक स्ट्रैंड 5 प्राइम टू 3 प्राइम रन करेगा, ठीक है, ये वाला है, तो दूसरी स्ट्रैंड हमेशा एंटी पैरेलल यानी दूसरी डायरेक्शन में चलेगी, है ना। आपका, आप और आपके दोस्त हैं, आप चाहते हैं कि आप इधर से जाएं, लेकिन आपका दोस्त ऐसा नहीं है, वो कहेगा कि नहीं भैया इधर से चलो, है ना, ऑपोजिट डायरेक्शन है, तो ऐसे याद रखिएगा। ये हो गया। अब थोड़ा सा हम आगे बढ़ते हैं। ये इतना जो पार्ट है this is known as one helix, helical structure है, एक हेलिक्स यहां से यहां तक होगा। इस एक हेलिक्स का जो, अ, डिफरेंस होता है, यानी जो डिस्टेंस होती है, उनकी जो दूरी होती है वो होगी 3.4 नैनोमीटर, ठीक है। अब यहां पर अटैच्ड होंगे आपके इस तरीके से, इस तरीके से आपके नाइट्रोजनस बेसिस लगे होंगे पेयरिंग, यानी अगर एडेनिन है तो थाइमिन इधर होगा, ग्वानिन है साइटोसिन होगा, थाइमिन है तो एडेनिन होगा, तो इस तरीके से वो अटैच्ड होंगे। याद रखिएगा एक हेलिक्स में 10 पेयर्स ऑफ नाइट्रोजनस बेसिस पाए जाते हैं, है ना, 10 पेयर पाए जाएँगे, समझना इस बात को, 10 पेयर्स पाए जाते हैं। सवाल में वो दे सकते कि 10 नाइट्रोजनस बेस पाए जाएँगे, गलत है, गलत, 10 पेयरिंग पाई जाती है नाइट्रोजनस बेसिस की, ठीक है। चलो वापस आते हैं, अब मैं ना नेमिंग कर देती हूँ, हल्की सी नेमिंग कर देते हैं, है ना, ये मैंने कर दी थोड़ी सी नेमिंग। अब एडेनिन और साइटोसिन के बीच का जो डिफरेंस है इसकी बात करते हैं। एडेनिन और साइटोसिन के बीच के डिफरेंस की, ये होता है 0.34 नैनोमीटर, 0.34 नैनोमीटर। यूनिट भी याद रखिएगा, एंगस्ट्रॉम में वो पूछ सकते हैं, नैनोमीटर, ये दो यूनिट होती है, इसमें सवाल आ सकता है तो आपको याद रखना है। 0.34 नैनोमीटर दो कॉन्जिक्यूटिव नाइट्रोजनस बेसिस के बीच का डिफरेंस है, ठीक है, कॉन्जिक्यूटिव, बात को समझिएगा, पेयर के बीच का नहीं है, ऐसे जो अटैच्ड है इनके बीच का डिफरेंस होता है 0.34 नैनोमीटर। तो ये है पूरा का पूरा, और ये भी मैंने आपको बता दिया है। इसमें कुछ ग्रूव्स पाई जाती हैं, this is known as major groove, major groove, और ये जो होती है ये माइनर ग्रूव होती है, माइनर ग्रूव, नाली, हाँ, अगर मैं आसान भाषा में कहूँ, है ना, तो ये होता है मेजर एंड माइनर। ये है पूरा का पूरा स्ट्रक्चर ऑफ डीएनए। तो ये क्लियर हो गया होगा, फीचर्स मैंने आपको बता ही दिए हैं। डबल स्ट्रैंडेड होता है, लीनियर होता है, ठीक है, डबल हेलिकल होता है, हेलिक्स भी right handed fashion, right handed, है ना, ये याद रखिएगा। तो ये हो गया आपका स्ट्रक्चर ऑफ डीएनए। चलिए, तो इसके बाद ये हो गया पूरा स्ट्रक्चर। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है वो है रेप्लिकेशन, यूकैरियोट्स एंड प्रोकैरियोट्स के बीच का रेप्लिकेशन। रेप्लिकेशन आप सब जानते हैं कि जब डीएनए से वापस डीएनए ही बनता है, that process is known as replication, याद रखिएगा। अगर हम बात करें प्रोकैरियोट्स में तो मतलब जो लोअर एनिमल्स होते हैं, लोअर ऑर्गेनिजम्स होते हैं, है ना, यू तो हम हैं, प्रो वो है, यू हम है, याद रखिएगा। यू का मतलब होता है ट्रू, तो हम असली हैं, ठीक है, हम नकली नहीं है। चलो अब बात करते हैं कि प्रोकैरियोटिक एंड यूकैरियोटिक रेप्लिकेशन के बीच के डिफरेंस की। बेसिकली हम डिफरेंस ही करने वाले हैं यूकैरियोट्स में, प्रोकैरियोट्स में, ट्रांसलेशन, ट्रांसक्रिप्शन एंड रेप्लिकेशन का, ठीक है। चलो यहीं से शुरू करते हैं कि ये कॉन्टिन्यूअस प्रोसेस है, लेकिन यहाँ पर ये एस फेज में होता है, यानी कि जब सेल साइकिल चलेगा G one, S, G two and M phase, जानते होंगे इतना तो, है ना। G one phase is gap one phase, जिसके अंदर तैयारी होती है, तैयारी होती है। एस फेज यानी सिंथेटिक फेज, ये वो फेज है जिसके अंदर रेप्लिकेशन एक्चुअली हो जाता है। याद रखिएगा एस फेज के अंदर यूकैरियोट्स में ये प्रोसेस होता है, यहाँ पर चलता ही रहेगा, चलता ही रहेगा। यहाँ जो डीएनए होगा वो सर्कुलर होगा और डबल स्ट्रैंडेड होगा। डबल स्ट्रैंडेड तो दोनों में होता है, लेकिन प्रोकैरियोट्स के अंदर जो डीएनए है वो सर्कुलर होता है ऐसे, ठीक है। और यहाँ पर सिंगल स्ट्रैंडेड होता है, सॉरी डबल स्ट्रैंडेड और लीनियर डीएनए होता है। अभी अभी जो मैंने स्ट्रक्चर बनाया है। Next, the DNA replication occurs in the cytoplasm, क्योंकि यहाँ पर न्यूक्लियस नहीं होता है, कोई न्यूक्लियर एनवेलप नहीं होगा, कुछ नहीं होगा, ठीक है, यहाँ पर न्यूक्लियस में होता है। इसके बाद बात करते हैं ओरिजिन की। तो जो प्रोकैरियोट्स का ओरिजिन होता है उसके अंदर सिंगल ओरिजिन होगा और यहाँ पर मल्टीपल यानी बहुत सारे डीएनए होंगे, उनसे रेप्लिकेशन चल रहा होगा, ये याद रखेगा। Next, small amount of DNA का फॉर्मेशन, कितने बड़े होते हैं प्रोकैरियोट्स, है ना। आप खुद ही समझिए कि लोअर एनिमल्स हैं, उनके अंदर मेटाबॉलिज्म का प्रोसेस नहीं हो रहा, उनके अंदर कुछ नहीं होता है, बस थोड़ी सी चीजें हैं बननी है, तो उसके लिए स्मॉलर अमाउंट ऑफ डीएनए की रिक्वायरमेंट होती है। और यहाँ पर पचास गुना ज्यादा डीएनए होता है हमारी बॉडी में जो यूकैरियोट्स होते हैं। नेक्स्ट, अब डीएनए पॉलीमरेज वन एंड थर्ड, याद ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा, है ना। यहाँ पर जो एंजाइम्स हैं डायरेक्टली ऐसे एज इट इज उठकर क्वेश्चन आ सकता है कि बताइए कौन से एंजाइम इन्वॉल्व होंगे प्रोकैरियोटिक में और यूकैरियोटिक रेप्लिकेशन के अंदर। तो आपको पता होना चाहिए डीएनए पॉलीमरेज वन एंड थर्ड ये इन्वॉल्व होते हैं प्रोकैरियोट्स में, और यहाँ पर तीनों होंगे, अल्फा बीटा गामा सब होते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट सेकंड थर्ड तीनों इन्वॉल्व होते हैं हमारी बॉडी में। ओकाजाकी फ्रेगमेंट्स बड़े-बड़े होते हैं, यहाँ पर छोटे-छोटे होते हैं, डिसकंटिन्यूअस होते हैं Okazaki fragments. The process is rapid, दो हज़ार बेस पेयर बन जाते हैं पर सेकंड, हर एक सेकंड में दो हज़ार पेयर्स बन रही हैं, लेकिन यहाँ आराम से प्रोसेस चल रहा होगा, ठीक है। ये आपका खरगोश है, ये कछुआ है, सौ बेस पेयर पर सेकंड बना रहा होगा, आराम से काम करेंगे, कोई जल्दबाजी नहीं है हमारी बॉडी को। इसके बाद यहाँ पर दो सर्कुलर क्रोमोसोम हमको मिलते हैं, लेकिन यहाँ पर आप सब जानते हैं कि हमें क्रोमेटिड्स मिलती हैं, ठीक है, हमें सिस्टर क्रोमेटिड्स मिलती हैं, कितनी? दो, दो क्रोमोसोम, याद रखिएगा क्रोमोसोम एंड क्रोमेटिड दोनों अलग-अलग बातें होती हैं, ठीक है, क्रोमोसोम अलग होते हैं, क्रोमेटिड्स अलग होती हैं। डीएनए गायरेज की जरूरत पड़ेगी यहाँ पर, हमें कोई जरूरत नहीं, कुछ नहीं करना हमें डीएनए गायरेज का कुछ काम नहीं है। तो DNA gyrase is not required in eukaryotic replication. ये कंप्लीट हो गया है आपका रेप्लिकेशन का प्रोसेस। नेक्स्ट बात, बात करते हैं ट्रांसक्रिप्शन की। प्रोकैरियोट्स के अंदर जो ट्रांसक्रिप्शन का प्रोसेस हो, देखिए प्रोसेस सेम है, है ना, फॉर्मेशन ऑफ आरएनए ही हो रहा होगा दोनों में, जरूरत दोनों को है, ठीक है। अब यहाँ पर जो ट्रांसक्रिप्शन का प्रोसेस है, सबसे पहले याद रखिएगा कि ये न्यूक्लियस के अंदर हो रहा होगा, है ना, यूकैरियोट के अंदर। हमारी बॉडी में जो आ, सारे प्रोसेस होते हैं, ट्रांसक्रिप्शन, ट्रांसलेशन और रेप्लिकेशन, तीनों न्यूक्लियस के अंदर ही होते हैं और यहाँ पर साइटोप्लाज्म में होगा क्योंकि यहाँ कोई न्यूक्लियस प्रेजेंट नहीं होता है। यूकैरियोटिक ट्रांसक्रिप्शन की अगर हम बात करें तो यहाँ पर ट्रांसलेशन और ट्रांसक्रिप्शन एक साथ साथ नहीं चल सकते, हम दो नाव में पैर एक साथ नहीं रख सकते, या तो ट्रांसलेशन होगा खाली या फिर ट्रांसक्रिप्शन होगा, कभी भी दोनों चीजें साइमल्टेनियसली नहीं चलेगी, साथ साथ नहीं चलेंगी। लेकिन यहाँ ऐसा हो सकता है, एक साथ चल रहा है ट्रांसलेशन, दूसरे हाथ पे चल रहा है ट्रांसक्रिप्शन, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, दोनों चीजें साथ साथ होती हैं प्रोकैरियोट्स के अंदर। अब यूकैरियोट में जो ट्रांसक्रिप्शन प्रोटीन होता है उसको आप ट्रांसक्रिप्शनल फैक्टर्स की जरूरत पड़ेगी, ठीक है। In eukaryotic transcription protein known as transcription factors, इसकी जरूरत पड़ती है, लेकिन यहाँ ऐसा कुछ नहीं है, हमें कोई प्रोटीन की जरूरत, सॉरी, जो प्रोकैरियोट्स होते हैं उनको किसी तरीके के कोई भी ट्रांसक्रिप्शनल प्रोटीन की जरूरत नहीं होती है। इसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं कि क्या-क्या एंजाइम इन्वॉल्व होंगे। तो DNA polymerase one, DNA polymerase two and DNA polymerase three, तीनों की जरूरत होती है हमें यहाँ पर, ठीक है। और यहाँ सिर्फ ऐसा कुछ नहीं होगा, सिर्फ और सिर्फ आपका एक ही एंजाइम प्रेजेंट होता है, वो है आरएनए पॉलीमरेज वन। तो शायद मैंने उल्टा बोल दिया, आरएनए होगा, ठीक है, क्योंकि हमें इसी चीज का तो फॉर्मेशन करना है। अब कुछ बच्चों को यहाँ पर भी कंफ्यूजन होता है कि कौन सा पॉलीमरेज है, भैया जो चीज बना रहे हो उसको लगा दो आगे। अगर आप आरएनए का फॉर्मेशन कर रहे हैं तो आरएनए पॉलीमरेज होगा, अगर डीएनए का फॉर्मेशन हो रहा है तो डीएनए पॉलीमरेज होगा। सिंपल सी बात है, किस चीज पे वो डिपेंड है, है ना। अब डीएनए किसी पे डिपेंड नहीं है तो आप खाली डीएनए डिपेंडेंट डीएनए पॉलीमरेज कह सकते हो। आरएनए बनने के लिए डीएनए पे डिपेंड है, तो इसीलिए डीएनए डिपेंडेंट आरएनए पॉलीमरेज भी वहां पर यूज किया जाता है, तो कंफ्यूज मत होना। This process include five polypeptide और यहाँ पर जो जरूरत होती है दस से पंद्रह पॉलीपेप्टाइड की जरूरत होती है। ये है यूकैरियोटिक एंड प्रोकैरियोटिक ट्रांसक्रिप्शन का डिफरेंस, ठीक है। नेक्स्ट और लास्ट जो टॉपिक है आपका वो है ट्रांसलेशन, यानी दोनों के बीच का क्या डिफरेंस होता है ट्रांसलेशन के अंदर। प्रोसेस सेम है, formation of proteins, formation of proteins from RNA, from RNA. तो प्रोसेस तो सेम ही है लेकिन अलग-अलग तरीके से होगा। प्रोकैरियोट्स के अंदर ट्रांसलेशन और ट्रांसक्रिप्शन का प्रोसेस साथ-साथ हो सकता है, साइटोप्लाज्म के अंदर होगा, साइमल्टेनियसली हो सकता है, याद रखिएगा, लेकिन यहाँ पर अलग-अलग होगा और न्यूक्लियस के अंदर होता है। एमआरएनए साइटोप्लाज्म में प्रेजेंट होगा और यहाँ न्यूक्लियस में होगा, ये मैंने आपको बता दिया है। तीन प्रोसेस होते हैं ट्रांसलेशन के अंदर, कैप इनिशिएशन, ठीक है, आप कह सकते हो कि कैपिंग होती है, टेलिंग होती है, स्प्लाइसिंग होती है, ये तीन प्रोसेस होते हैं ट्रांसलेशन, है ना। कैप इनिशिएशन यहाँ नहीं होगा, प्रोकैरियोट्स के अंदर किसी भी तरीके की कैपिंग नहीं होती है, लेकिन हमारी बॉडी में, हमारे अंदर यूकैरियोट्स के अंदर कैपिंग की जरूरत पड़ती है। Cap dependent and cap independent दोनों तरीके के पाए जाते हैं। परफॉर्म बाय सेवेंटी एस राइबोसोम, क्योंकि आप, आप, अ, सब जानते हैं कि which cell organelle is responsible for the formation of protein, ribosome, RNA वहीं पर उपस्थित होते हैं, ठीक है। सेवेंटी एस राइबोसोम ये सिर्फ और सिर्फ प्रेजेंट होते हैं आपके, अ, प्रोकैरियोट्स के अंदर, और हमारी बॉडी के अंदर एट्टी एस राइबोसोम प्रेजेंट होते हैं which has two sub units, 60 and 40, ठीक है। S stands for Svedberg's unit या फिर सेडिमेंटेशन कांस्टेंट, ठीक है। नेक्स्ट इज स्टेबिलिटी की बात करें एमआरएनए की, तो कोई स्टेबिलिटी नहीं होती है प्रोकैरियोट्स के अंदर, हमारी बॉडी में आराम से वो स्टेबल करके बैठा हुआ है। राइबोसोम मैंने आपको बता दिया कौन कौन से होते हैं। लाइफ स्पैन की बात करें तो चंद सेकंड, ठीक है, few second to 2 minutes, चंद सेकंड से लेकर 2 मिनट तक जिंदा रहता है। यहाँ पर बड़े ही आराम से घंटों दिनों भर जिंदा रहता है, मतलब फ्यू आवर्स टू डेज आप कह सकते हो, few hours to few days ये आप कह सकते हैं हमारी बॉडी के अंदर। अकरेंस की बात करें तो कोई डेफिनेट फेज नहीं होता है, कंटिन्यूअस प्रोसेस चलता रहता है, ठीक है, इनके अंदर ये कंटिन्यूअसली चल रहा होगा, लेकिन हमारी बॉडी में G one and G two phases में होता है, याद रखिएगा भैया, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है सारी चीजें। सवाल डायरेक्टली ऐसे आ सकता है कि डीएनए और जो आपका प्रोटीन का सिंथेसिस होता है ये कौन-कौन सी फेज में होगा, आपको दे दिए जाएँगे option S G one G two, G one S G two, तो इस तरीके से आपको याद रखना है। डीएनए एस यानी सिंथेटिक फेज में बनेगा और जो आपका ट्रांसलेशन है वो G one and G two phases में, यानी gap one and gap two phases में होगा। प्रोसेस फास्ट है और यहाँ पर स्लो है, ठीक है। और with this we have completed our nucleic acid chapter. I hope ये क्लियर हो गया होगा आपको। अगर इसके एज इट इज नोट्स आप चाह रहे हैं कि आपके पास आ जाएँ तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहाँ पर जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं पीडीएफ फॉर्म में इनके सारे एज इट इज नोट्स। मिलते हैं अगली वीडियो में एक ऐसे ही नए चैप्टर के वन शॉट के साथ। तब तक के लिए बने रहिएगा Pharmacy India के साथ। Thank you.